आपने कहावत सुनी होगी कि हार और जीत में सिर्फ ईमान का फर्क होता है, और यही ईमान का फर्क पश्चिम बंगाल के लोकसभा चुनाव में बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस को विजयी बनाएगा। नमस्ते, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं report Bharat. आज के इस अंक में हम बात करेंगे पश्चिम बंगाल के बारे में। पश्चिम बंगाल लोकसभा सीटों के हिसाब से पूरे Bharat देश का तीसरा सबसे बड़ा राज्य है, जहां पर 42 लोकसभा सीटें हैं। वहीं दूसरे नंबर पर आता है महाराष्ट्र, जहां पर 48 लोकसभा सीटें हैं, और प्रथम पहले नंबर पर आता है उत्तर प्रदेश, जहां पर 80 लोकसभा सीटें हैं। देखिए, पश्चिम बंगाल जो 42 लोकसभा सीटों वाला है, वहां पर 2019 के लोकसभा चुनाव में तृणमूल कांग्रेस के पास 22 सीटें आई थी और प्रधानमंत्री Narendra Modi के नेतृत्व में बीजेपी के पास कुल 18 सीटें आई थी। उससे पहले 2014 के चुनाव में तृणमूल कांग्रेस के पास 34 सीटें थी और बीजेपी के पास मात्र दो सीट। ये पांच साल के अंदर जो बीजेपी ने दो सीटों से 18 सीटों का फासला तय किया है, इस ग्रोथ को आगे बरकरार रखते हुए बीजेपी इस बार भी पश्चिम बंगाल में बहुत अच्छा प्रदर्शन करने वाली है, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। बंगाल का एक तरफ का इलाका तो कह रहा है कि जिस प्रकार से तृणमूल कांग्रेस उन्हें हर महीने मुफ्त या फिर कम पैसे में राशन दे रही है और साथ ही साथ हर किसी के खाते में एक हजार रुपए डाल रही है, और सुनने में यह भी आ रहा है कि अगले चुनाव के बाद दीदी उन सबका घर भी बनवा देगी, तो इस वजह से बहुत सारे लोग ममता दीदी को वोट करेंगे। और वहीं बीजेपी संदेश खाली, भ्रष्टाचार, राशन घोटाला, इन सब के मुद्दों पर वहां पे लड़ रही है। एक विश्लेषक का तो यह भी कहना है कि जिस प्रकार से बीजेपी संदेश खाली की बात को पूरे देश में उड़ा रही है, उससे उनको कुछ खास फायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि संदेश खाली बशीरहाट लोकसभा सीट के अंदर आता है, जिसके अंदर सात विधानसभा सीटें हैं। उन सात विधानसभा सीटों में से एक है संदेश खाली, और जिस प्रकार का मामला संदेश खाली में हुआ है उससे दो या तीन सीटों पर ही फर्क पड़ेगा, बाकी सीटों पर नहीं पड़ेगा, क्योंकि उसके बाद जितनी भी सारी सीटें हैं बशीरहाट की विधानसभा सीटें हैं, वो सारी की सारी मुस्लिम या फिर कहें अल्पसंख्यक आबादी वाले लोगों की है। और ये जो अल्पसंख्यक आबादी वाले लोग हैं, ये हमेशा से टीएमसी के वोट बैंक रहे हैं। बंगाल के अंदर जो उसका दक्षिण बंगाल क्षेत्र है, मतुआ बहुल क्षेत्र के अंदर आता है। मतुआ बहुल के जो लोग हैं ये कुल पांच सीटें रखते हैं। उन पांच सीटों में से एक है आपका जलपाईगुड़ी, एक है आपका बशीरहाट, एक बनगांव, एक कृष्णनगर और एक अलीपुर। इन पांच सीटों के अंदर मतुआ जो वोट बैंक है ये लगभग एक करोड़ की तादाद में है और यही पूरे प्रदेश का 25 से 30 परसेंट वोट अपने हाथ में रखता है। तो जिसने मतुआ बहुल क्षेत्र के अंदर अपना दबदबा बना लिया, वो लगभग लगभग पश्चिम बंगाल के अंदर इलेक्शन जीता ही समझो। फिर गंगा का जो मैदानी इलाका है वहां पर लगभग 16 सीटें हैं, जहां पर संगठन मजबूत होने की वजह से ममता दीदी के जीतने के आसार बहुत ज्यादा दिखाई दे रहे हैं। और साथ ही साथ अपनी सीटों को पावरफुल करने के लिए वहां के आदिवासियों के विकास की योजना भी हाल फिलहाल में ममता दीदी चला रही हैं, जिससे उनके पास आदिवासियों के भी वोट आ जाएं। अब की बार 400 पार के नारे को लेकर बीजेपी इस बार पश्चिम बंगाल के 42 सीटों में से 26 सीटों को जीतने का मन बना चुकी है और उन पर लड़ने के लिए पूरी तरह से तलवार और वादों की ढाल लेकर और तंज को लेकर के जो राशन घोटाला हुआ है, भ्रष्टाचार है, इन सारी बातों को लेकर के युद्ध के मैदान में तैयार खड़ी है। वहीं टीएमसी भी ज्यादा से ज्यादा सीटें जीतने के फिराक में है। दीदी ने इस बार अपने नए 26 चेहरे मैदान में उतारे हैं और अल्पसंख्यक आबादी वाले लोगों का पूरा ख्याल दीदी ने रखा है। इस अल्पसंख्यक आबादी वालों का ख्याल रखने के लिए दीदी ने कांग्रेस और जो वामपंथी दल है उसके साथ गठबंधन तोड़ दिया है, क्योंकि क्या हुआ था कि जब पिछली बार चुनाव हुए थे तब ये जो अल्पसंख्यक आबादी वाले लोग हैं इनके विभाजन की वजह से बीजेपी ने उत्तर दिनाजपुर और जो मालदा के जिले हैं वहां पर कब्जा बना लिया था और वहां पर अपनी सीट ले आए थे। तो इन सारी सीटों को सिक्योर करने के लिए इस बार टीएमसी अकेले लड़ने के फिराक में है और सोच रही है कि अकेले जीत जाए। परंतु दूसरे तरफ वही बीजेपी का नाम कि शिक्षा के क्षेत्र के अंदर जिस प्रकार के सत्ता वाले लोगों ने घोटाले किए हैं, जिस प्रकार से भ्रष्टाचार किया है और राशन घोटाला किया है, उसके बिना पर बीजेपी अभी भी पश्चिम बंगाल के अंदर अडिग है। और पिछले लोकसभा चुनाव के अंदर शुभेंदु अधिकारी के भाई और जो पिता हैं उन्होंने लोकसभा में अपने क्षेत्र से जीत पाई थी। तो बीजेपी ने क्या करा कि उनको अपनी पार्टी में ले लिया और वहां से भी दो सीटें सिक्योर कर ली। इसीलिए जितने भी विश्लेषक हैं वो ये कह रहे हैं कि इस बार पश्चिम बंगाल में बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस की जीत में लगभग एक या दो परसेंट का ही फर्क देखने को मिलेगा। पश्चिम बंगाल में लगभग सात दशमलव अट्ठारह करोड़ वोटर हैं, जिसमें से तीन दशमलव साठ करोड़ वोटर सिर्फ महिलाएं हैं। पिछली बार 2021 के विधानसभा चुनाव में इन्हीं में से 55% महिलाओं ने वोट टीएमसी के खाते में डाला था, लेकिन इस बार वही महिलाओं का वोट घटता बढ़ता नजर आएगा। कांग्रेस ने अपने 13 और वाम दलों ने अपने 28 उम्मीदवार क्षेत्र में उतारे हैं, परंतु अनुमान यह लगाया जा रहा है कि ज्यादा से ज्यादा एक या दो सीटें ये हासिल कर पाएंगे। इस पूरी कहानी को देखकर यह लग रहा है कि बीजेपी जीतने के फिराक में है और टीएमसी अपनी सीट नहीं छोड़ना चाह रही है। पश्चिम बंगाल के राजनीति के ऊपर अगर आपके कुछ विचार हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आप देख रहे हैं report Bharat. नमस्ते, मैं हूं आकाश पांडे।
और वीडियो देखने के लिए report Bharat को सब्सक्राइब करें।